अब हम देखना चाहते हैं कि ये सोल्यूशन के साथ कोई प्रॉब्लम है या नहीं है, तो हम क्या करेंगे, वाई थ्री यूज़र की तरह लॉगिन करके देखेंगे और उस पर फाइल पे home Y one file point पे सारे ऑपरेशन परफॉर्म करके देखेंगे कि भी read कर पा रहा है कि नहीं, write कर पा रहा है कि नहीं, execute. और आप सरप्राइज हो जाओगे कि क्या है कि भी वाई थ्री यूज़र भी read कर रखा है, उस पर write भी कर सकता है, execute भी कर सकता है। क्यों? इसका रीज़न ये है कि जब हमने परमिशन कब किसको दी है, अदर को दी है, अदर को आर जो डायरेक्टरी पे थी वाई वन, उसमें क्या कर दिया हमने, अगर ध्यान से देखें तो यहाँ पे हमने ए, ये अदर पे सारी परमिशन है, यहाँ पे भी हमने अदर पे सारी दे दी, यहाँ पे भी अदर पे read है, और यहाँ पे हम बाद में हमने अदर को डब्ल्यू एक्स भी दे दी। अब अदर में अकेला वाई टू नहीं आता, विपिन भी आता है, वाई टू भी आता है, वाई थ्री भी आता है। इसका मीनिंग क्या होगा, इस जो सोल्यूशन के जो के अंदर जो प्रॉब्लम है वो क्या है कि भाई वाई थ्री भी सारी फाइल्स को असेस कर पाएगा। तो ये कई बार सही सोल्यूशन नहीं होता। हम हो सकता है ये चाहते हो कि भी वाई वन की फाइलें सिर्फ वाई टू देख सके, जहाँ हम आगे देखेंगे कि भी नहीं, हम चाहेंगे कि भी हम एक वाई फोर यूज़र बनाएंगे, हम चाहेंगे वाई फोर की फाइलें सिर्फ वाई फाइव देख सके और कोई यूज़र ना देख सके, तो ये सही नहीं है। तो इसको मैं दिखाने के लिए आपको शो दिखाता हूँ कि क्या प्रॉब्लम वाकई है भी है या नहीं। तो मैं वाई थ्री यूज़र की तरह भी लॉगिन करता हूँ और हम क्या करते हैं, cat home Y one file one, उसको देख पा रहा है। अगर उसके अंदर कुछ write भी करना है, पहले कुछ लिखा हुआ है तो हम हु हम आई इसके अंदर और लिख देते हैं, तो ये लिखने भी दे दिया। और execute करना है तो execute करने भी मीन उसने फाइल को सबके लिए ओपन कर दिया, जो कई बार डिजायरेबल नहीं होता। तो ये प्रॉब्लम है, क्योंकि ये जो अभी हमने अभी तक permissions डिस्कस की थी वो यूज़र वाली परमिशन डिस्कस की थी कि जिसमें हम यूज़र लेवल पे परमिशन लगा देते हैं। तो इसमें ये गड़बड़ हो जाती है कि जब हम अदर को देते हैं तो क्या करते हैं, वो सबको अदर यूज़र्स को मिल जाती है। तो इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, ग्रुप परमिशन की तरफ आना पड़ेगा। ग्रुप परमिशन से हम ये प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं कि भी अगर हमने एक पर्टिकुलर यूज़र को देनी है परमिशन, तो वो भी अगर वाई फोर चाहता है कि कल को वाई फाइव यूज़र को ही फाइलें वो देख सके या write कर सके या execute कर सके, कोई और यूज़र ना कर सके, तो हमने कौन सी परमिशन में जाना पड़ेगा, ग्रुप वाली permissions पे जाना पड़ेगा, जिनको हम अगली वाली वीडियोस में डिस्कस करेंगे। और प्लीज़ ध्यान रखना कि अगर आपको पसंद आती है वीडियो प्लीज़ इसको लाइक करिए, और नहीं आती तो इसको डिसलाइक भी कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। टीचर को हमेशा एक सही फीडबैक मिलनी चाहिए। और चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि इससे काफ़ी मोटिवेशन मिलती है कि वाकई लोग आपकी वीडियो को वेट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करने से उनको पता लग जाता है कि भी वेट कर रहे हैं, तो अच्छा एक मोटिवेशन मिलता है टीचर को और फर्दर बढ़िया काम करने में।